ये बंगला आपको बहुत पसंद आएगा मैंने आपके सारी रिक्वाइबन्स का ख्याल रखा है एक बार आप देख रहेंगे तो सारी बात समझ जाएगे क्या हो? कुछ नहीं चलिए? जी आईए हरिश भाई काफी ढूरने के बाद ये बंगला मैंने आपके लिए सिलेक किया है मुझे आपके चॉइस का पता है न एक बार आप देखने तो मेरी भी तसलिय हो जाए ये आपको पसंद आना ही चाहिए चले? हाँ चले आईए हरिश जी हाँ जी आईए बहुत अंदेरा यहाँ पर हरिश भाई आप जड़ा यहां रुकी मैं जड़ा मेंस को चेक करके आता हूँ क्या वज़े है आता हूँ कौन? पिनोद भाई? पिनोद भाई? कहा है आप? पिनोद भाई? पिनोद भाई? कहा है आप पिनोद भाई? बिनोद भाई बिनोद भाई बिनोद भाई बिनोद भाई ओने बोत मै! बोत मै! बोत मै! पाचो! अै को पाचो! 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 पाचो को जे! ई ईह बाच hear ईह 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 इह बाच कि कि अवच प्याँ को बखाइब है कि अ अवचग छिस सक्वारा कि अवच प्याँ प्याँ जब खुब कि अवच तान याँ याँ कर दो कि अवच कि रहाँ कि अब आप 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 से चीक करके भागाए मैंने लोगों की बात पर विश्वास नहीं किया था तभी ने कहा था कि यह मकान भूतिया है कि आसा गान क्या कि थी मैंने तुम्हारे साथ जो तो मुझे ये मकान दिखाने लिए यह मकान नहीं शंचाणकं है शंचानcelत का वहां पच्छे पर लाश लटकी हुई है हैं मुझे ये मकान नहीं खरीद ला गर्ट करते हैं अरिश रहें मैर सकतना तुम नेट उनने वाकान मेरे मत्हे मनना चाहते हो दोगा किया है तुम दे मेरे साथ दोगा अरिश भाई है अरिपैर मेरी बात को सुनी है कुछ नहीं सुनना मुझे कि अ हुआ है कि अ कि कि अ मैं मязण नहीं य हुआ कि? याय मैं कि व अ अरे क्या हुआ होना क्या था बकान का सौदा आज भी नहीं हुआ जो आया था वो भी उस मकान को भूतिया क्या कर भाग गया रेश्मा ये तीसरा कस्टमर था लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आती जो भी इस मकान को देखने आया उसने यही कहा कि उपर वाले कमरे में पंक्रिस एक लाश लटकी हुई है लेकिन लेकिन मुझे तो वा कुछ भी नाजर नहीं आया अरे छोड़िये नो उस मकान को कैसे छोड़ दू तुम तो जानती हो रेश्मा पूनम की एक मा है उसके दो छोटे-छोटे भाई हैं और उन लोगों की माली आहालत भी ठीक नहीं है अगर ये मकान बिख जाता तो उनके लिए कुछ आस्रा बन जाता देखिए पूनम की मौत तो होच चुकी है लेकिन उसके मौत के बारे में अभी तक ये पता नहीं चला कि उसकी मौत एक हाथसा थी या उसने खुद कुशी कर ली लेकिन हैरानी की बार तो ये है इसका जवाब जानने के लिए तुम्हें पूनम की जुन्दगी में उतर कर देखना होगा ये आवाज किसके थी? ये शकिन में बारे में आवा आवाज कर दो ये बारे में इदेए झानने के ली तुम्हें। ये वेप ये वेजाब देखना में अवेजाब थी? दृब येवाब पिर आवाब मार रह टूड़ कि चृड़ आग। झाल विनोध, आओ, मैं तुम्हारा ही इंतिजार कर रही थी, नमस्ते, बैठो कुछ हुआ मकान का, नहीं निर्मला जी, मैं तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन जो भी मकान देखने आता है, डर कर भाग जाता है, हर एक यही कहता है कि उसस मकान में पंके से लटके हुए एक लाश नजर आती है, बस बात वहीं खत्म हो जाती है क्या तुम ही वहाँ पर कोई लाश नजर आई, मुझे तो कुछ नजर नहीं आता वहाँ, दरसल कुछ लोग नहीं चाहते कि हम उस मकान को बेचे, शायद यह उन्हीं लोगों की साज़श हो सकती है, लेकिन निर्मला जी, वो लोग है कौन, और कौन, वही, राम प्रकाश आचारी जी के दोनों बेटे, सुनिल और अनिल, अरे किसे मिला आपको, अरे, अरे साप क्या करें आप, आप अंदर नहीं जा सकते हैं से, अरे, मुझे बताइए तो, अरे कैसे जा रहें आप, अरे रुकिये, आप ऐसे जा नहीं सकतें सर, काईए, मैं सुनिल अचारे हूँ और यह है मेरे छोटा भाई, अनिल, हम दोनों राम प्रकाश अचारे के बेटे हैं, आई सी, बैठी है, हम यहाँ बैठने नहीं आये हैं, हम तुम्हें सिर्फ इतना समझाने आएं कि जिस मकान को बिगवाने के पीछे तुम पड़े हूए है, वो मकान हमारे पिता राम प्रकाश अचारे का है, जी नहीं, दरसल वो मकान राम प्रकाश अचारे ने पूनम के नाम से खरीदा था, और पूनम ने अपने मरने से एक महिना पहले, उसे अपनी मा यानि निन्मला देवी के नाम कर दिया था, आज उस मकान की मालकिन निन्मला देवी हैं, कानूनी तोर पर उस मकान को तो हम जल्दी हासिल कर लेंगे क्योंकि आखिर पाप की जड़ात पर पेटों एक अधाक होता है मुझे लगता है आप कानूनी लडाई हार जाएंगे हम हारे चाहें जीते हैं लेकिन तुम इस सौदे से अपना हाथ खिच लो इस मौमले से अलग हो जा वरना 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 मिस्टर विनोद इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा हम आई सी अब मैं समझ गया ये मकान बिक क्यों नहीं रहा आप दोनों इसमें रुकावट बने वो हम देखो हमसे उलजने से बैतर होगा कि हमारी बात पाननों और हमारे रास्त धर जाओ ये तो नहीं हो सकता वैसे आप जो कुछ करना है कर लीजी ठीक है विनोद मैं समझाना हमारे काम था अगर आप ना समझे तो ये अच्त आएंगे चले नहीं का कर दो कि कि क्या उन दोनों ने आके तुम्हें धमकी दे दी? हाँ निर्मला जी लेकिन मैं उनकी धमकियों से डरने वाला नहीं हूँ वो लोग मेरा कुछ नहीं विगार सकते पता नहीं विनोध उन्हें तो जनम का बैर था पूर्णम से और आज वो हमारी दुश्मन बन चुके हैं ये सब रामप्रकाश आचार्य जी के मरने के बाद हुआ है अगर आज वो जिन्दा होते तो ये कभी न होता एक बात कहें हम अपसे रामप्रकाश आचार्य जी जितने अच्छे इंसान थे उतने अच्छे कलाकार भी थे अच्छा निर्मला देवी एक बात पूछों आपसे पूछे ये रामप्रकाश जी और पूनम का रिष्टा क्या था अब क्या नाम दू उस रिष्टे को पूनम को वालन बजाने का बेहत शौक था पर हमारे हालात इतने अच्छे नहीं थे कि हम उसका शौक पूरा कर सकते पूनम को रामप्रकाश आचार्य जी से ही वालन सीखना था उसी ने मुझसे कहा कि उनकी वो पहली मुलाकात कैसे हुई कर दो पूनम को कर दो पूनम को कौन हो तुम हां मैं तुम से पूछ रहा हूं कौन हो तुम जी जी मैं मैं हूं मैं का कोई नाम तो होगा जी वो पूनम नाम है मेरा अच्छा अच्छा पूनम कैसे आ रहा हुआ वाइलन की अवाज सुनकर खिची चली आई पिछले कई दिनों से मैं चुप चुप कर आपको वाइलन बजाते हुए देख रही थी मैं आपसे वाइलन बजाना सीखना चाहती हूँ पर आप तो बहुत बड़े कलाकार है ना तुम वाइलन बजाती हो जी बस यूँ ही ठीक है आओ आओ ओ आप बैठिये मैं आता हूँ जी यह लो जी बजाओ जी मैं भई अगर मुझे तुम में कोई बात नजर आईगी तो में जरू से खाँगा झाँ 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 आराम से, बचाओ, आराम से, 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 आराम से क्या हुआ आपको पसांद नहीं आया मैं यह सोच रहा था कि तुम वाइलन यहां सिखने आयो यह सिखाने जी तुम बहुत अच्छा बजा दिगा इसका मतलब आप मुझे वाइलन बेजाना सिखाएंगे जरूर और राम प्रकाश आचारी जी ने पूनम को अपना शिश्य मानते हुई उसे वाइलन बजाना सिखाना शिरू कर दिया और राम प्रकाश जी के साथ जाने भी लगे वो उनके बहुत करीब आ गई थी शायद संगीत की दुनिया एक ऐसी दुनिया है जहां छोटे बड़े उच नीच जात पात और उम्र का भी कोई लिहास नहीं होता और यही पूनम के साथ हुआ उम्र के फर्क के बावजूद राम प्रकाश और पूनम प्यार के रिष्टे में बंद गए पूनम मुझसे कोई बात नहीं छुपाती थी राम प्रकाश जी के उस हर मुलाकात का हाल वो मुझसे सुनाती आज अब बहुत खामोश लग रहे हैं क्या बात है पूनम तुम्हें मालूम है कि तुम्हारी और मेरी उम्र में कितना फर्क है पूचकती हूँ कि संगीत की मात्राएं गिनने वाला अज उम्र की गिनती क्यों कर रहा है बहुत जरूरी अपूनम तु आंधी की तरह मेरी जिंदगी में आई तुम्हारे अंदर के कलाकार ने मुझे अपनी तरफ इस तरह खीचा कि अपने जजबात को रोक नहीं पाया और जजबात के लोहों में पहता ही चला गया आप तो खामखा अपने आपको ही इल्जाम दे रहे हैं मैं एक नहाय थी मस्बूत इराद उमारी लड़की जब मैं ही अपने जजबात पर काबू न अपासकी तो इसमें आपकी क्या गलती अगर मैं इसने चाहती तो आप मेरे आचल को छू भी नहीं सकते थे लेकिन ऐसा नहीं हुआ जो जजबात आपके दिल में है वो मेरे दिल में भी तो है नहीं पूनम तुम्हारी उम्र कम है तुम नादान हो इस उमर में फैसले जबात से लिये जाते हैं दमाग से नहीं कि नहीं मेरे उम्र कम हो सकती है मगर मेरी सोच सोच नहीं कि मैं नहीं मेरे दिल से आपको सब कुछ मान लिया है आप मेरे लिए भगवान हैं पूनम ये तुम्हारा पागलपन है तुम वो एक फूल हो जो जिन्दगी की डाल पर अभी-अभी खिला है और ये फूल अपने भगवान पर अर्पित हो गया है तो इसमें बुरा क्या है मैं एक बात इभानदारी के साथ कह सकती हूँ कि मैंने जिन्दगी में शादी ना करने का फैसला कर लिया था पर अब वो फैसला मैंने बदल दिया है लेकिन अगर आप मुझे चुकराना चाहते हैं तो बात कुछ और है नहीं पूलम ऐसी बात नहीं है अभी तुमारे सामने तुम्हारी पूरी जिन्दगी पड़ी है तुम्हारा घर है तुम्हारा समाज है तुमने गलत फैसला किया है अगर आप इसे नेतिकता के नजरिये से देखते हैं तो हो सकता है कि ये फैसला गलत है मैसे भी इस फैसले से मेरी मा भी कुछ नहीं है उन्होंने मेरे सामने एक शर्थ रखी है या तो मैं आपका साथ छोड़ दू या अपना घर क्या? हाँ, मैंने अपना घर छोड़ दिया है लेकिन आप चिंता मत कीजिए मैं आपके ओपर बोज नहीं बनूँगी बोज? नए ओनम, तुम कभी भी बोज नहीं थी तुम एक ऐसी कलाकार हो जिसके लिए शांदार भविश्य दिजार कर रहा है सिर्फ इदेशी में नहीं, विदेश में भी खर अब तो मुझे तुम आई लिए एक घर का इंतिसाम करना पड़ेगा ये वही वाइलन है जिसे रामप्रकार जी ने उसे सिखाते सिखाते दिया था और वो घर जिसे उन्होंने खरीद कर दिया था वैसे मानो, तो उस घर पर मेरा कोई अधिकार नहीं है पर न जाने क्यों अपनी मौद के एक महिना पहले पूनम ने उसे मेरे नाम कर दिया था लेकिन निर्मला जी एक बात समझ में नहीं आती जब आप और सारी दुनिया राम प्रकाश्ची और पूनम के रिष्टे की सच्चाई को जानती थी और ये फैसला भी तो खुद पूनम का अपना था तो फिर उसने खुदखुशी क्योंकि ये तो शायद पूनम ही बता सकती थी लोग तो उसे चैन से जीने भी नहीं दे रहे थी और वहीं एक बात है कि शायद उसने अपने जीने के लिए जो रास्ता चुना था उसका अंजाम खुदखुशी भी हो सकता था ये बात तो अब एक राज है कि पूनम की मौत एक हादसा था या खुदकुशी मैं तो भगवान से यही प्रार्थना करूंगी कि भगवान उसकी आत्मा को शांती दे शायद आप ठीक कह रही है खैर आप फिक्र ना करें मैं किसी और आदमी से बात करता हूँ लेकिन निर्मला जी इस मीच आप एक काम जरूर कीजिए आप उस घर में शांती पाट करवा दीजिए जी विनोच जी मैं चलता हूँ जी देखा भईया किस तरह से बात कर रहा था वो इडियट एजेंट हाँ लगता है कुछ ज्यादा ही चर्बी चड़ गई है मिस्टर विनोच को बात तो वो ऐसे करता जैसे मकान हमारे डाट का नहीं उसका है बहुत होगया भईया अब हमें कुछ न कुछ करना होगा अब तो वो उस घर के अंदर शांती पाट भी करवा रहा है जोटे वो चाहे जो कर ले उस मकान को हासल नहीं करपाए रहा और अगर उसने अपनी हद पार की तो उसके घर में शांती पाठ होगा उसकी आत्मा की शांती के लिए अवन के तैयारी हो गई है शुरू करें निवला जी जी कीचे जी कोई बात नहीं पर देची एक और जला लीजी यह कैसा अप्शगुन हो रहा है अऴ यिज़ फो अव यद की नो थाज़ुन है एफ लगी यजए से हैं पिए यह एफ एचा है एफ इप एफ गलोगे! एफ एफ सकते के दोलोगे! एफ एफ एष एफ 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 एए! कि प्रेटाप रहती है तो मैं या नहीं रुख सकता नहीं भी या नहीं रह सकती है दो दो, दो, दो. मेरे मिलोंची, आओ. मैं भी यहाने रह सकती. चलो. चलो, बच्चो. देरवलाजी, देरवलाजी. कर दो कर दो कि आप अजो कर दो इडारी मेके तो बालड़ दिर है लोग कहते हैं इस घर में पूनम की आत्पा रहती है अगर ये बात सच है तो मेरे सामने आओ क्या बैर है तुम्हारा घरवालों से क्या बिगाड़ा उन्हेंने तुम्हारा कैसी बेती हो तुम जो अपने ही घरवालों की दुश्मन बनी बैठी हो कि मकान अगर विका नहीं है तो तुम्हारी माँ और तुम्हारे दोनों भाई भूगए मार जाएंगे जैन से रोटी निखा पाएंगे और अगर कहीं तुम तुम ये समझ रहे हैं कि सौदे के पीछी मेरा मेरा कोई अपना स्वार्थ है तो तो खालत है मैं तो ये सौदा सिर्फ तुम्हारी मां और तुम्हारे भाईयों के भलाई के लिए कर रहा हूं अपनी कमिशन के लिए नहीं आँ अब हम हां इक बता और मैं तुम्हारे श्तुफाल से डदने वाना नहीं हूं अगर किस गो मारना है तो मुझे मारो मारो मुझे कि मैं कर दो मारो अरे आप तो शांती पार्ट में गए थे इतनी जल्दी कैसे लौट आए शांती पार्ट भंग हो गया रेश्मा भंग हो गया रहिए रेश्मा इन Das पंडित तो डर कर भाग गया और निर्म अलाजी भी अपने बच्चों को लेकर वहां से निकल गए लेकिन मेरी समझ में यह नहीं आया कि वो वो कोई प्रेत आत्मा का खेल था या फिर कुछ और मैंने तो लल का रहा भी कि अगर वो पूनम की आत्मा है तो मेरे सामने आए और फिर वहां मेंने पर्दे के पीछे एक औरत का साया देखा भी था लेकिन फिर अचानक वो साया गायब हो गया और और फिर से सारा माल शांत हो गया देखिये जी ये सब सुनने के बाद मेरा दिल तो बहुत घबराने लगा है अब आप इस मामले से अपने आपको अलग कर लीजिए जब पंडे जी और निर्मला जी वहां से भाग गई तो आपको वहां रुखने की क्या जूरत थी अगर आपको कुछ हो जाता तो मेरा कौन है आपके सिवा लेकिन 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 कुछ नहीं आपको मेरी का सब अब आप उस घर के बारे में नहीं सोचेंगे लेश्मा तुम तो जानती हो इस सब मैं उनम और उसके दोनों छोटे भाईयों के लिए कर रहा हूं देखिये हमदादी चाताना कोई बुरी बात नहीं है लेकिन खुद की जान पर बनाए ऐसी हमदादी का क्या फाइदा नहीं नहीं आप अभी जाके निर्मला जी से कह दीजिए कि वो ये काम किसी और से करवा दें ठीक है मैं एक बार निर्मला जी से जाकर ज़रूर मिलूगा नहीं विनूद अब तो मैं भी तुमसे यही कहना चाहूंगी कि भूल जाओ उस मकान के बारे में उस मकान से उस मकान से हमारा कोई लेना देना नहीं है आज आज जो मेरी आँखों ने देखा वो क्या था यह तो बस भगवान ही जानता है लोग तो ठीक ही कहते थे जिनकी अकाल मृत्य होती है उनकी आत्मा बटकती रहती है हमने तो काफी प्रयास किये शांतिपाठ करने के पर वहां शांतिपाठ नहीं हो सका वहां का बायानक मनजर देखकर तो मैं डर गई थी मैं भूल चुकी थी विनोजी आपने भी तो अपनी तरव से कोशिश की थी भूल जाएए उस मकान को भूल जाएए मैं नहीं चाहूंगी कि मेरी हमदर्दी जताने में आपकी जिंदगी पर कोई आँच आ जाए शायद अप ठीक कहने निर्वला जी लेकिन एक बात मैं आपसे कहना चाहूँ आप कभी भी अपने आपको अकेला मत समझें मैं हर वक्त आपके साथ हूँ अच्छा मैं चलता हूँ नमस्ते सलाम साब कोई आया था नहीं साब आज आज आफिस में कोई नहीं है अच्छा तुम भी जाओ जी मैंने कहा तुम भी जाओ जी साब थैंक यू कानूत अच्छा प्रॉट मैं बुचा कानूत अच्छा मैं कानूत और चाहूत और अंदर कैसे आ गई मैं अपनी मर्जी से कहीं भी आ सकती हूँ और कहीं भी जा सकती हूँ ये मेरे सावाल का जवाब नहीं है मैंने तुम से पूछा कौन हो तुम और तुम अंदर कैसे आई लगता है तुम्हारा गुश्टा अब तक शांत नहीं हुआ देखो देखो इससे पहले कि मैं कुछ कर बैठ हूँ तुम मुझे ये बताओ कि तुम हो कौन मेरा नाम पूनम है पूनम? हाँ, कहा ना, मैं पूनम हूँ तुम पूनम हो? हाँ, मैं ही पूनम हूँ लेकिन, लेकिन पूनम तो मर चुकी है बंद करो अपना ये खेल खेल? ये खेल नहीं खेल तो मेरी जिंदकी के साथ खेला गया है अच्छा, तो तुम कैसा मज़ती हो? इस तरह मेरी आफिस में घुशा आई अपने आपको पूनम बताया तो मुझे डर जाना चाहिए बेहोशोकर गिर जाना चाहिए मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि तुम पूनम नहीं हो बलकि सुनील और अनील की भेजी हुई एजेंट हो और ये सारा खेल उनका सजाय हुआ है खेल तो उनिह दुनों का है लेकिन उस तरह से नहीं, जिस तरह से तुम सोच रहे हो जो खेल अभी तक खेल रहे हो तुम लोग, वो तुमाने देखी चुका हूँ तुम लोग इचालाखी अर्थों के बाजिया लोगों को डराने के लिए पंके से लटकते हुई लाश और ये सब कुछ तुम उन तोनों के इशारों पर कर रही हो वो तुम्हें तुम्हें अभी भी दिखा सकती हूं देखो लोगों पर रही हुई आफ दुम्हें अभी देखो यह सुनो, यह यह तुम क्या करे यो, देखो, देखो यह चाला कि मुस्से नहीं चालेगी, सुनो, यह यह क्या करे यह तुम? विनोद, यह तुम, हाँ, हाँ, मैं पूनम हूँ, जिन्दा नहीं, एक आत्मा, लेकिन, लेकिन यह सब को जो हो रहा है, वो क्यों, किस लिए? देखो विनोद, मेरा मकसद तुमको या किसी को डराना नहीं है, और नहीं मेरा मकसद उजा में विग्म डालना था, मैं तो सर्फ यह बताना चाहती हूँ, कि मेरी मौत ना दो कोई हाच्चा था, ना खुदकुशी, मेरा कतल किया गया है, क्या? और मैं भटक रही हूँ, इनसाफ के लिए, और तुम्हें मुझे इनसाफ दिला सकते हो, विनोद, तुम्हें मेरी मदद करनी होगी, मेरी माने तुम्हें बता दिया होगा, कि मेरा और रामप्रकाश का क्या रिश्टा था, अब मैं तुम्हें बताती हूँ कि मेरे साथ क्या हुआ, मेरे और राम प्रकाश के उस संबंद का क्या अंजाम हुआ ये तुम क्या कह रहे हो? मॉम, जिसे हम शिश्यों और गुरू का रिष्टा कहते थे ना, अब वो नहीं रहा अरे मॉम, मुझे तो ख़बर मिली है, ति डाड ने पूनम को एक मकान खरीद कर दिया है बिटा देखो, ऐसा नहीं हो सकता पूनम अब पहले वाली पूनम नहीं रही है अब वो मशूर कलाकार बन चुकी है उसके स्टेज पर अपने प्रोग्रेम सोती है वो इतना पैसा कमा रही है तो फिर उसे क्या पड़ी है कि वो किसी से मकान लेगी बस मा, आप में यही वुराई है कि आपको किसी और में वुराई नजर आती ही नहीं है डाड और पूनम का रिष्टा दुनिया से छुपा नहीं है अरे लोग तरह तरह की बाते कर रहे हैं पूनम ने घर क्या छोड़ा पैड ने उसे मकान ले दिया देखो पिट्चा तुम्हारे पिताजी एक बहुत बड़े कलाकार है वो इतने अच्छे कलाकार है कि उनके गुण से कोई भी परभावित हो सकता है अब मुझे देखो मुझे में कोई गुण नहीं है लेकिन तुम्हारे पिताजी ने मुझे इज़द देने में मेरे सम्मान में कभी कोई कमी नहीं रखे उन्होंने तुम्हारे परविरिश्मा भी कभी कोई कमी नहीं रखे वो सिर्फ तुम्हारे पिता जी नहीं है, बलकि समाज के एक सम्मानित व्यक्ति है और ऐसे व्यक्ति के चरितु पर तुम उंगली उठाओ, लांचे लगाओ, ये तुम्हें शूभा देता है क्या? वाह मा, वाह, कितनी भोली हैं आप, और अपने इस भोलेपन में आप खुद तो डूबेंगी, हमें भी साथ डूबोएंगी, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, अब मैं चुप नहीं बैठूँगा क्या करोगे तुम? मैं कुछ भी करूँ, मगर आप कुछ नहीं बोलेंगी, आप चुप रहेंगी, यगर आपने कुछ कहा, या आपने कुछ किया, तो मुझ से पुरा कोई नहीं होगा, चलता हूँ नमस्ते में साब, नमस्ते अरे, सब लोग कहा हैं? आप तो अपने संगीत रूम में हैं, और मिम साब अपने रूम में हैं, अगर आप कहें तो बुला दूँ नहीं, नहीं, तुम आशा जी से जाकर बता दो कि मैं आई हूँ, मैं अचारी जी को मिलकर आती हूँ जी, बहुत अच्छा चारो, तुम जाओ यहां से, जी क्या बात है? एक घर पर तो कब्जा कर चुकी हो, अब इस घर को भी हासल करना चाहती हो ये क्या कह रहे हो तुम? मैं जो कह रहा हूँ, सच कह रहा हूँ, आज के बाद तुम इस घर में नहीं आओगी तुलील, ये क्या हो रहा है? डैड, यहां कुछ नहीं हो रहा है, जो कुछ हो रहा है, आप दोनों के बीच हो रहा है और ये जो कुछ भी हो रहा है डैड, इसे हमें सुधारना है यह आज के बाद इस घर में नहीं आएगी और बहुतर होगा कि आप इससे खुद कहें कि यह आज चरी जाए और इस घर में फिर कदम ना रखे यह घर मेरा है मैं इस घर का मालिक हूँ मैं फैसला करूंगा कि इस घर में कदम कौन रखेगा और कौन नहीं रखेगा नहीं डाइड अब यह फैसला आप नहीं हम करेंगे अरे तू कैसी बेश्रम औरत है तेरी वजह से इस घर में महाभारत छड़ गया है और तू अब तक क्या खड़ी है अरे जा यहां से विम्ला तू इस घर की नौकरानी है तेरा जो काम है सिर्फ वही कर चल जा जा है से अरे मीम साहब आपको जिसे इस घर के बाहर कर देना चाहिए उससे तो आप कुछ कह नहीं रही तिर्फ मुझी को डांट रही है मैंने जो कहा इस घर की भलाई के लिए कहा बिम्ला इस घर की भलाई हम तुम से ज्यादा अच्छी तरह समझ दें तुम जाकर चुपचप यहां से नहीं जाएगी वह हमारी महमान है हमने उससे दीनर पर भुलाया है नहीं आचारे जी मेरा आप यहां रुपना मुनासिब नहीं प्लीज आप मुझे जाने दीजिए पूनम मेरी बात चुरो कि नलायक छोड़े इनको मा मैंने कहा था आपसे बिल्कुल चुप रहेंगी कुछ नहीं बोलेंगी नहीं मैं चुप नहीं रहूँगी तो छोड़े इनको आचा इन्हें कुछ मत कहो कुसूर इनका नहीं है कुसूर तो हमारा है जो ऐसे सपोलो को पाल पोस्ट कर बड़ा किया है इन्होंने घर में जो आज हरकत की है वो कल बाहर जाकर भी करेंगे तो हमारी क्या इज़त रहेगी चैड अपनी इजद आपने खुद कवाई है यह तो कह रहा है निकम्मे जो खुद कोई कामधाम नहीं करता सिर्फ अवारागर्दी करता है रंग्रलिया मनाता है इतना जवान जवान हो गया और अभी तक बाप के टुकड़ों पर पल रहा है शर्म आनी चाहिए तो भी शर माली चाहिए शर्म तो इन्हें आनीचे मां इस बुड़ापे के अंदर अपने बीवी और बच्चों के सामने एक जवान लड़की के साथ रंग्रलिया मना रहे है अरे अरे तुम लोग खड़े देख्या रहे हो जाओ जल्दी से डॉक्तर को बिलाओ फोन कर रूकों दॉक खोलूब और कुछ लेहे ही हुगा ह9 6 rebel आंप अधर चीनीवें आपको कुछ नहीं हो एक अधर जिल्मानों है का ऐसी अ में और मैं इसमें मैं भी अपने आपको जिम्मेवार मानतीं हूं उनम, जो कुछ भी हुआ, सुनकर मुझे बहुत तकलीफ हुई लेकिन ये जानकर तो और भी हैरत हुई कि आचारे जी की घर की नौकरानी इतनी मुचड़ी और बत्तमीज थी हाँ, उसके बाद मुझे उस घर की जिन सचाईयों के बारे में पता चला अगर लोग सुनेंगे, तो उनके रॉंक्ते खड़े हो जाएंगे बिमला अगर अपने आपको उस घर की नौकरानी समझती, तो शायद ऐसी बात कभी नहीं करती मगर वो, वो तो अपने आपको उस घर की मालकीन समझती थी उसी की वज़े से, आज सुनील की पत्नी इस दुनिया में नहीं रही क्या? हाँ, सुनील निहायत ही गिरा हुआ और पचलन इंसान है उसने अपनी बीवी को कभी वो दर्जा नहीं दिया, जो उस बिचारी को मिलना चाहिए था उसके तो बिमला के साथ नाचाह संपन्त थे ये बात उस दिन की है, जिस दिन सुनील के पत्नी अपने माई के गई हुई थी साहब, तूद, रख तो अरे इतनी जल्दी क्या है जाने की छोड़िये न, ये आप क्या कर रहे है, कोई देख लेगा अरे तू किस से डरने लगी, जोती तो गई है अपने माई के लेकिन माजी माजी, सो रही मैं कप्रे बदल के अब ही आई सो मच जाना छोड़ू न, क्या कर रहे हैं आप, कोई देख लेगा जाने से पहले, बैक्स तो देदी जाओ जब लाओ झाल जाने जाओ पेश्रम औरत तेरी इतनी हिम्मत जोती वो तुम्हारी फ्लाइट हाँ मेरी फ्लाइट डिले हो गई थी और बाद में कैंसल मगर यहां सब क्या हो रहा है हाँ जोती जरा आहिस्ता बोलो लोग सुननेंगा कोई सुननेगा मैं चाहती हूं ना तुमारी यह गिनानी अरकत सारी दुनिया देखें पता नहीं क्या हो रहा है इस घर में और कबसे गंदा खेल चल रहा है अच्छा तो यह होगा कि आप ने प्रस्साना कि रिव कि अधिक्कारण भ्र्रातु हम अब है नोग्ए जोती वार्ट सो क्यों में था उन आ यह कूषि नहीं को वित्वी डालती में में शोच नहीं बोलोंगी मैं अपना हाथ तब तक नहीं हटाऊंगा, सुना तुमने, तुम कुछ नहीं बोलोगी, चुप रहोगी, चुप अरी साहब, ये तो बेहोश हो गई ओ गाड मैं तो भूली किया था किस हो, इसे सांस की तकलीफ है जोती, जोती, जोती अरी साहब, ये तो मर गई, आपने इसे मार दिया नहीं, नहीं, मैंने तो इसका मूँ बंद किया था, सिर्फ इस लेके कुछ बोले न मुझे क्या बतार इसकी सांस ही रुख जाएगी अब, आप यही सोचना है क्या आगी क्या करना है साहब जी, हमने तो कुछ नहीं किया, अब अब इस जटजट से आप ही निपटिये नए, ये सब तेरी वज़ा से हुआ है समझी तू, तेरी वज़ा से अब ये सोचना है कि आगी करने हैं साहब, एक काम करते हैं, घर पे सभी लोग सो रहे हैं, इसे यहां से ले जाके, किसी सूनसान जगह पर ले जाके फेक आते हैं नहीं, इसके लिए तो कुछ और ही सोचना बनेगा, सुनील और बिमला ने जोती की लाश को पंके से लटका दिया और उसकी मौत खुदकुर्शी बन गई, हर एक दिफाक से डाक्टर ने भी यही रिपोर्ट दी, कि जोती की मौत सास के रुख जाने के वज़े से हुई है, और सुनील, सुनील साफ साफ बच गया इसका मतलब तो यह हुआ कि पंके से जो लटकती हुई लाश दिखाई पड़ती है, वो हाँ, वो जोती की लाश है मगर पूनम, तुम मुझे यह बताओ कि तुम्हारे साथ क्या हुआ क्या बात है वकील साफ, आप खामोश के बैठें, वजियत क्यों नहीं पड़ते हैं, जब तक मिस पूनम यह नहीं आ जाती, मैं यह वजियत नहीं पड़ सकता क्या तालुक है पूनम का उस वजियत से? तालुक है, वजियत के मताबिक आप लोगों की तरह मिस पूनम भी एक बेनिफिशेरी है क्या बुला आपने? क्या बक्वास कर रहे हैं आप, दिमाग तुनी खराब होगा आपका? सुनील इस वजियत में खास तौर से जिक्र किया गया है मिस पूनम का इसलिए हमें उनका इंतजार तो करना ही होगा वकील साब आप नाराज मत हुए, मैं समझती हूँ, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? आउ पूनम मुझे यहां क्यों बुलाया गया है? देखिए पूनम जी, राम प्रकाश जी ने मुझसे वसीयत लिखवाई थी और उस वसीयत के मताबिक इस जाइदाद में आपका भी हिस्सा है लेकिन वकील साहब, मुझे इसमें से कुछ नहीं चाहिए अरे बन कर आपना नाटक यह नाटक नहीं है, मगर तुम, तुम इस बात को नहीं समझोगे देखिए बहस करके कोई फाइदा नहीं है बहतर होगा आप यह वसीयत गौर से सुने और मुझे आगे की कारवाही करने दें इस वसीयत में उन्होंने अपनी जायदात के चार हिस्से किये हैं एक हिस्सा उन्होंने अपनी धर्मपत्नी आशा देवी के नाम किया है दो हिस्से उन्होंने अपने दोनों बेटे सुनील और अनील के नाम किये हैं और चौथा हिस्सा मिस पूनम के नाम लिखा है ये वसियत यहां पढ़ने की एक खास वज़े ये है कि आचारी जी यहां एक संगीत विद्याले बनाना चाहते थे मेरा मतलब है इस बंगले को संगीत विद्याले में तब्दील करना चाहते थे इसलिए उन्होंने ये बंगला मिस पूनम के नाम लिखा है इस वसियत के जरिये आचारे जी ने मेरे सामने एक बहुत बड़ी समस्या खड़ी कर दी थी क्योंकि उनकी अंते मिच्छा थी कि वो उस बंगले को संगीत विद्याले में तब्दील करना चाहते थे और उनकी अंते मिच्छा का सम्मान करते हुए मैंने उस बंगले की जिम्मेदारी अपने हाथ में ले लिए मगर उस बंगले में मेरे खिलाफ एक साज़िश हो रही थी हाला कि रामप्रकाश जी ने अपने दोनों बेटों के लिए काफी ज़्यदा छोड़ रखी थी लेकिन नजाने क्यों उनके बेटे उनकी अध्य मिच्छा को पूरी ही नहीं होने देना चाहते थे और फिर एक दिन अनिल और सुनिल ने अपनी मा को बहलाफ पसला कर उन पेपर्स पर साइन करवा लिया और उस घर की पावरोफ अटाउनी अपने नाम लिखवा लिए आप लोग क्या बाद है? उनम जी हम आपसे मौफी मघने आये हैं मौफी? मौफी किस बात की? जो सुलूक हमने आपके साथ किया उसके लिए जो पेज़र्थी की हमने आपकी उसके लिए आपने आपको बहुत जलील कीया नजाने क्या-क्या उल्टी सिदे इर्जाम लगाया आप पर देखो तुम दोनों ने जो कुछ भी किया वो स्वभाविक था उसमें गलती मेरी भी थी लेकिन जिस तरह का बरतावत तुम दोनों ने आचारे जी के साथ किया वो मैं कभी नहीं भूल सकती और उसके लिए आचारे जी की आत्मा भी तुम्हें कभी माफ नहीं करेगी देखे पुनम जी हम अपने केवर बहुत शर्मिंदा हैं और प्राश्चित करना चाहते हैं अगर आप हमें मौफ कर दें तो शायद टैड़ी के आत्मा भी हमें मौफ कर दें अगर सच्मुष तुम्हारे मन में पश्टावा है और तुम इसलिए यहाँ पर आये हो तो सच्मुठ तुम उस महान इंसान के बेटे हो जो मेरे लिए जीवन में सब कुछ था जाओ मैंने तुम दोनों को माफ किया और भगवान भी तुम्हें माफ करें पुनम जी आप सच्मुष महान हैं हमने तो सिर्फ सुनवा था कि कलाकार महान होता है और एक महान कलाकार के उलाद होने के बावजूद हमने इस बात को नहीं जाना है आपने हमें मौफ करकर हमारे एक बहुत बड़ा बोज हलका कर दिया बस अब हमारी भी इच्छाय पुनम जी के पिता जी का संगीत विद्धाले का काम जल्ट से जल्ट शिरू हो जाए ममी भी यही चाहती है पुनम जी कल रात को हम हमारे बंगले पर एक बुजा कायोजन कर रहे हैं ममी की इच्छाय की आप ज़रूर आएं इसलिए हम आपसे बिनती करने आए हैं मैं आउंगी मैं जरूर आउंगी कल रात को भूलिये का नहीं नहीं मैं नहीं भूलोंगी मैं जरूर आउंगी नमस्ते नमस्ते कर दो कर दो कर दो कर सुनिल अनल आओ पुनम आओ अनल ये बंगले में इतना अंधेरा क्यों है वो अभी अभी लाइट चली गई थी इसलिए हमने मौंबतियां जला दी है आप लोगों ने कहा था कि घर में पूजा है पर यहां ना तो पंडित दिखाई दे रहे हैं और ना ही पूजा का सामान वो पिजली चली गई थी ना इसलिए हमने पंडित को भी रोक दिया अच्छा आशा जी कहां है उन्हें जहां पहुंचना था हमने उन्हें पहुंचा दिया क्या मतलब वो ऐसा है ना कि वो हमारी मा है न इसलिए हमने उन्हें वृद्धाश्रम भेज दिया क्या और देखा जाया तो तुम भी हमारी मा ही हो इसलिए अब तुम्हें कहां पहुंचाना है ये फैसला भी हम ही करेंगे तुम लोग चाहते क्या हो पुनम, मुझे हम कल मुआफी वगरा मांगने आये थे न तरसल वो एक बहाना था कि तुम चुप-चाप यहां चलिया हो और अब ना तो किसी ने यहां तुम्हें आते देखा है और ना जाते देखेगा तुम इस वक्त तो तुम अपनी जिंदेगी की कुछ आखरी साह से गिन रही हो क्या मतलब मतलब मैं समझाता हूं तुम्हें तुमने कैसोचा था कि मरने से पहले हमारे बाप ने जो बेवकूवी की थी वो हम मान लेंगे हम कबूल कर लेंगे यह जाइदाद हमारी थी और हमारी रहेगी लेकिन यह तब तक मुम्किन नहीं जब तक तुम जिंदा रहोगी क्या बकवास कर रहे हैं तुम दोनों हटो मेरे रास्ते से भाकी कहा जा रही हो कुनम हमने तो तुम्हारे लिए बहुत बढ़ी अंदिजाम कर रखा है हम तो तुम्हें बड़ी श्यांदार और बड़ी चैन की मौत देनी जा रहे हैं चोड़ो मेरे रास्ता अरे जल्दी क्या है छोड़ो अरे रुक जा चोड़ो मेरे रास्ता देखो आयाउ देखा मिरार चलाओ डेखा का वार्टवस या लौगी बिल्कुर नहीं छोडाओ देखा नहीं चोडाओ देखा चोडा मुझे चोडाओ आख हमा जाल को हमा है तू कुछ भी नहीं है तू कुछ भी नहीं है घर लेगी हमारा घर लेगी चलो उसके बाद कुछ लोगों को मेरी लाश जील में मिली कुछ लोगों ने उसे हाथसा समझा और कुछ ने खुद कुशी यह लोग तो बहुत खतनाक है पूनम इन्होंने पहले जोती को मारा राम प्रकाश अचारे के मौत के जिम्मेदार भी वहीं है और उसके बाद उन्होंने तुम्हारी हत्या की और आज तक यह आज़ाद घुम रहे हैं हाँ लेकिन अब वो आज़ाद नहीं घूम पाएंगे उन्हें भी बिल्कुल वैसी सजा मिलेगी जैसी मौत उन लोगों ने मुझे दी विनोद मैं तुम्हारे पास इसलिए आई हूँ ताकि तुम मेरी मदद कर सको पुना मैं तुम्हारी हर तरह से मदद करने को तैयार हूँ अगर तुम चाहो तो मैं आज ही उनके खिलाफ पुलिस पे रिपोर्ट लिखवा देता हूँ नहीं नहीं विनोद उन्हें सजा सिर्फ मैं दूंगी और तुम्हें क्या करना है वो मैं तुम्हें बता दूंगी ठीक है जैसा तुम चाहोगी वैसा ही होगा कि नमस्ते साहब यह रेजिस्टर लेडर है सुनील आचारे के नाम पर यहां दस्कत कर दीजे तुम्हें क्योंगी यह रेजिस्टर लेडर है पता नहीं खोल कर देखता हूं यह रेजिस्टर तो पुनम का है पुनम का पर छोटे इस पर तारीक पच्चिस छे दो हजार लिखी है इसका मतलब है वो पुनम के मरने के एक मेने पहले की तारीक है हाँ अच्छा इसमें लिखा क्या पड़त उसे हाँ यह खत मैं सुनिल और अनिल अचारे के लिख रही हूँ मुझे इस बात का बेहद अफसोस है कि मेरी वज़े से आपके पिता ने आप लोगों के साथ बड़ी ज्यादी थी की संगीत विद्याले तो कभी भी बन सकता है मगर वो बंगला जिसमें आप दोनों का जन्म हुआ पलकर बड़े हुए और जिसमें आपकी यादें आपसे जुड़ी हैं वो अगर छूट जाये तो यह सदमा जिन्दिगी के लिए जानलेवा भी साबित हो सकता है मैंने इस बात को महसूस किया और मैं बार बार शर्मिंदा भी हुई यह बंगला जो मेरे नाम पर था वो यह agreement के जरीए आप दोनों को लोटा रही हूँ छोड़े देख agreement है agreement के जरीए आप दोनों को लोटा रही हूँ उमीद है आप इसे कुबूल करेंगे और मुझे मेरी गलतियों के लिए माफ कर देंगे दिखा या छोटे हमने तो पुनम को समझने में गलत ही कर दी हाँ भाईया हमने तो खामाखा उसे माल डाला और यह दिक एग्रिमेंट उसे बंगला हमारे नाम पर कर दिया और अब हम बंगले के मालिक हैं अब यह बंगले के मालिक तो हम है लेकिन सिर्फ नाम के लिए क्या मतलब मतलब ये कि बंगला क्या चाटना है देखो एक काम करते हैं इस बंगले को बेज करके जो पैसा आएगा उसे एक बिस्निस स्टार्ट करते हैं छोटे बात तो तू समझधारी की कर रहा है पर इसका ग्राक भी तो बिलना चाहिए हाँ हाँ वो भी देखता हूं हलो हलो है क्या मैं सुनिल अचारे से बात कर सकता हूं बोल रहा हूं कहिए कौन बोल रहे हैं आप जी मैं विनोद इस्टेट एजेंट पॉन क्यों किया जी दरसल आपके बंगले को खरीदने के लिए कुछ पार्टीज हैं अब पहले तो मेरी हिम्मत नहीं आपसे इस सिलसल में बात करने की लेकिन फिर मैंने सोचा इसने सी तो है इसलिए अगर आप कहें इंप्रेस्टेड तो मैं पार्ट अहां नेकी और पूछ पूछ मगर विनोद के साथ भाईया इस वक्त यह सब भूल जाओ सिर्फ अपना काम निकालो बोल दो तो ठीक क्या रहा है विनोद वो बंगले को बेशने में हम इंट्रस्टेट तो हैं और आब हम उस बंगले के कानोरी मालिक बन गहे हैं तो कोई अ मत मिल सकती है यही समझ लीजे कम से कम तीन करोड रुपर तीन करोड जी और अगर आपको कम लगती है तो बढ़ा भी सकते हैं ने बस आप चो मुनासिब समझें हों कीजिए बस आप पाटी लिए हां लेकिन टाइम को याद रखिएगा शाम को ठीक साथ बज़े हां समझ ग कमाल हो गया ने अभी अभी मकान हमारे नाम हुआ है और अब खरीदार भी मिल गया मैं कमाल है भाईया लगता है हमारे दिन पलट गए है ठीक है साथ बज़े त्यार रहना ओके मैं भी चलूगी आप लोगों की साथ तुम क्या करूँ चल गया इन्हें साथ ले लो औरत कि तो अच्छा एंप्रेशन पढ़ता है ठीक है कोई नजर नहीं आ रहा नहीं कोई है ही नहीं वेल्कम वेल्कम मिस्टर सुनी मैं अब ही कंताजार कर रहा था वैं कमाल अब वाकई वक्ते बहुत पावन निकले यह आपके भाई आनेर है इंसे तो मैं मिल चुका हूं नाइस टुसी यू लेकिन यह पिमला है अच्छा अच्छा आपकी धर्म पत्नी मुझे लगता है उन्हों आ गए है आप लोग बैठिए आज जसका मेंने सेकिंद एक्स्क्यूज मुझा कम हो या ज्यादा इस मकान का सौधा करी लीजिए वैसे वी बड़ा मनूस मकान है हमारे लिए लेकिन पहले देखतों ने पार्टी क्या बूलती है हम तुम रुको मैं दिख क्या आता हूं लगता है विनोद कोई खेल खेल रहा हमार साथ मैया सुनील! क्या हुआ ? क्या? क्या? दर्वाजे के पीछे दर्वाजे के पीछे? क्या है? क्या है ? छोती थी छोती ? हाँ क्या बात करो भही आ एस इंपॉसबल इंपॉसबल एक मुट आप यहाँ ठेहरो मैं.. मैं देखताू आने, बीकेफूल नहीं बाया, अंदर तो कोई भी नहीं है, सब ठीक है, लगता है आपको कोई वहम हो है जो कुछ भी हो, अब हम यहां एक पल नहीं रुखेंगे, चलो यहांसे, चलो, ठीक है भी है बाया, बाया, जो, अचलो, भी है लात, लात होलो, होलो स्द कॉल roar ब Magnestra, मונर्त बात, लात लात, लात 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 होलो holds फच्राइड को भी जेुँ होजड़ से भी को भी को अखियो जो भुझा लुझा बहुझा जो जो जाए दो ले वे सकता है वड़ में, क्रॉट रचात। वै बहू हो पूर कर दो कर दो हुआ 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 है अ करो जो!!! यह के लख बाट फिफट कर द Whoseтор आए लाट क्ट्रॉत क्टुडर्स क्कुष पिछ अ क्ट्रॉत क्ट्युडर। कर दो